Hello friends, some basic concepts of chemistry chapter का फर्स्ट क्वेश्चन मैं अभी डिस्कस करूंगा। Calculate the molar mass of the following. हमें molar mass निकालना है। हमें तीन सब्सटेंसेस गिवन हैं, वाटर, CO2 और मीथेन। वन बाय वन हम इसको solve करेंगे। सबसे पहला पार्ट है वाटर। वाटर के एक सिंगल मॉलिक्यूल होता है H2O, यानी कि एक मॉलिक्यूल में दो हाइड्रोजन के एटम्स होते हैं और एक ऑक्सीजन का एटम होता है। तो molar mass अगर हमें निकालना है तो हमें वन मोल वाटर मॉलिक्यूल्स का मास निकालना होगा। तो वन मोल वाटर मॉलिक्यूल्स में दो मोल हाइड्रोजन एटम होंगे और एक मोल ऑक्सीजन एटम होगा, यानी कि total mass of H2O will be two into molar mass of hydrogen atom plus one into molar mass of oxygen atom. Hydrogen atom का molar mass वन होता है, ऑक्सीजन एटम का molar mass सिक्सटीन ग्राम्स होता है। तो यहां से एक स्ट्रेट फॉरवर्ड कैलकुलेशन है, two into one gram plus one into sixteen gram, this will be equal to eighteen grams per mole, यानी कि एक मोल वाटर मॉलिक्यूल्स का मास एटीन ग्राम्स होगा। अब हम सेकेंड पार्ट पे आते हैं। सेकेंड पार्ट में हमें CO2 का molar mass डिस्कस करना है। CO2 मॉलिक्यूल में एक कार्बन एटम होता है और दो एटम होते हैं ऑक्सीजन के, यानी कि CO2 के molar mass हम कैसे कैलकुलेट करेंगे? One into molar mass of carbon atoms plus two into molar mass of oxygen atoms, क्योंकि कार्बन का मॉलिक्यूल में एक एटम है और ऑक्सीजन के दो एटम है। यहां से कार्बन का molar mass यूज करेंगे ट्वेल्व ग्राम्स और ऑक्सीजन का molar mass यूज करेंगे सिक्सटीन ग्राम्स। काफी सिंपल कैलकुलेशन है, we will get forty four grams per mole. Similarly third part solve करेंगे। थर्ड पार्ट में CH4 का मॉलिक्यूल दिया हुआ है जिसमें एक कार्बन एटम होता है और चार हाइड्रोजन एटम होते हैं। तो इसके molar mass को हम कैसे कैलकुलेट करेंगे? One into molar mass of carbon atom plus four into molar mass of hydrogen atom. Carbon का molar mass, कार्बन एटम का molar mass ट्वेल्व ग्राम्स होता है और हाइड्रोजन एटम का molar mass वन ग्राम होता है, जहां से हमारा फाइनल आंसर आएगा सिक्सटीन ग्राम्स पर मोल। तो इस तरीके से हमने तीनों पार्ट solve कर लिए हैं। वाटर का molar mass होता है एटीन, कार्बन डाइऑक्साइड का फोर्टी फोर और मीथेन का sixteen grams per mole. This is the required answer. Thank you so much for watching.